ब्लैक देखिए ना, अभी ठीक हो जाएगा। तो हम लोग को जो बात करना है क्या, Cell Cycle. तो न्यू चैप्टर हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, Cell Cycle. चलिए हेडिंग डालते हैं हम लोग पहले। तो हमारा आज का हेडिंग क्या है? Cell Cycle. यही हमारा आज का हेडिंग है, सेल का साइकिल। अगर हेडिंग को आप तोड़िएगा, हेडिंग को आप तोड़िए तो इसमें दो टर्म आ रहा है, एक क्या आ रहा है सेल, और दूसरा टर्म क्या है साइकिल। सेल क्या होता है ये तो आपको पता है, सेल में जो बात किए थे तो वो आपको पता है नहीं। सेल में अगर याद दिलाऊं तो फिर इसको बांटा गया था, एक बांटे थे प्रोकार्योटिक सेल, प्रोकार्योटिक बोला गया था, एक तो जो बात किए थे प्रोकार्योट, और दूसरा पे जो बात किए थे तो जिसको क्या बोले थे, यू कैरियोटिक की बात करते हैं हम लोग। तो प्रोकार्योटिक भी सेल है और यूकार्योटिक भी सेल है। अब यूकार्योटिक सेल में फिर हम लोग दो बात करते हैं, एक प्लांट सेल का और दूसरा एनिमल सेल का। तो जो हम लोग Cell Cycle की जो बात कर रहे हैं उसमें सेल के अंतर्गत ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं। आपका पढ़ा हुआ है कि प्रोकार्योटिक सेल क्या होता है, यूकार्योटिक सेल क्या होता है, प्लांट सेल क्या होता है, एनिमल सेल क्या होता है। सेकेंड जो है यहाँ साइकिल, साइकिल का मतलब क्या होता है बच्चों? साइकिल जो हम लोग बोलते हैं ना, जिस पॉइंट से स्टार्ट कीजिए अगर घूम फिर के उसी पॉइंट पे आ जाए तो उसी को बोला जाता है एक साइकिल। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, एक कंप्लीट क्या है, साइकिल है। क्या मतलब? जैसे कल, कल मैं शाम में यहीं पे था, नहीं कल रात वाला क्लास मेरा ही था यहाँ, तो आठ बजे तक हम यहीं थे। उसके बाद आज फिर हम यहीं पे हैं, अभी जो है हम यहीं पे हैं। तो क्या हो गया कि मेरा एक कंप्लीट साइकिल यहाँ पे हो गया।
इस बीच में हम बहुतों जगह गए होंगे, उससे कोई फर्क नहीं है। मतलब ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट पे हम दोबारा आ गए, लेकिन इस बीच में हम कहीं भी गए होंगे, इधर उधर इधर उधर इधर उधर, लेकिन फिर अगर उसी पॉइंट पे आ गए तो यही क्या कहलाता है, सेल, मतलब एक कंप्लीट साइकिल। इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं कि एक कंप्लीट साइकिल। दूसरा बात, ये जो Cell Cycle की हम लोग जो बात कर रहे हैं, Cell Cycle की जो हम लोग बात कर रहे हैं, हाँ नहीं, तो उसमें क्या है, संतोष जी क्लास में है, हेलो क्लास में है, बंद, वो आ जाएगा लड़का, थोड़ा देर में आ जाएगा, हाँ हाँ तो थोड़ा देर में आ जाएगा वो, ठीक। तो यहाँ पे जो हम लोग बात करते हैं साइकिल में, जैसे कि मान लीजिए ये एक सेल है, अब ये जो सेल है तो इसमें डिवीजन हो जाता है, तो दो गो सेल इससे बन गया, तो हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, ये मदर सेल है, इसको क्या बोल देते हैं, ये दोनों डॉटर है, ये दोनों डॉटर है। फिर क्या करेंगे कि अब फिर इसमें भी डिवीजन हो जाता है, फिर दो गो सेल बन जाएगा, तो ये दोनों डॉटर है, लेकिन इस दोनों के लिए ये क्या है, मदर है। या सेम बात इसमें भी हम लोग कर सकते हैं, ये दोनों क्या है, डॉटर है, लेकिन इस दोनों के लिए ये क्या है, मदर है। तो गौर से देखिए, यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे हैं, मदर से लेके मदर एक कंप्लीट साइकिल हुआ, या डॉटर से लेके डॉटर ये एक कंप्लीट साइकिल है। मतलब जिस पॉइंट से स्टार्ट करेंगे अगर उसी पॉइंट पे रिटर्न आ जाए तो इसी को बोला जाता है साइकिल। हॉवर्ड और पेलिक नाम के साइंटिस्ट सबसे पहले इसको बताए थे। किसने बताया था? किसने बताया था? हॉवर्ड नहीं, एंड पेलिक। इन्होंने Cell Cycle के बारे में 1953 में ही बताया था सबसे पहले। तो Cell Cycle की बात करते हैं, और Cell Cycle में जब भी बात करेंगे तो जैसा कि मैंने बताया एक प्रोकार्योटिक है और दूसरा यूकार्योटिक की बात कर रहे हैं। बच्चों प्रोकार्योट में जो Cell Cycle होगा, जो डिवीजन की बात करेंगे, ये बाइनरी फिजन होता है, बाइनरी फिजन से होता है।
एक से दो प्रोकैरियोटिक सेल जब भी बनेगा बाइनरी फिजन से बनता है। प्लस ये जो बाइनरी फिजन होता है ये फास्ट भी होता है कंपेयर टू यूकैरियोटिक, <coughs> तो बाइनरी फिजन से होता है। जबकि यूकैरियोटिक में जो Cell Cycle की हम लोग बात करेंगे यूकैरियोटिक, तो इसी यूकैरियोटिक सेल में जो डिवीजन होता है तो इसी में हम लोग बात करते हैं माइटोसिस या नहीं तो मियोसिस का। इसमें जो हम जब भी हम लोग बात करेंगे यूकैरियोटिक सेल में तो क्या बात करेंगे, माइटोसिस और मियोसिस। तो ये माइटोसिस या नहीं तो मियोसिस करके बनता है। तो या तो माइटोसिस करेगा और या नहीं तो क्या करेगा, मियोसिस की बात करेंगे। तो माइटोसिस मियोसिस। तो इसी बात को हम लोग क्या बोल रहे हैं, एक Cell Cycle. तो आइए इसको थोड़ा दूसरे तरीके से भी एक देखते हैं, जहां तक क्लियर है। बढ़ू आगे, हटाऊं, लिखना है। आइए इसी को दूसरे तरीके से देखते हैं, क्लीन कर रहा हूं मैं, ठीक। तो मैंने आपको क्या बतलाया कि एक जो सेल है और यही सेल जब डिवाइड हो जाए और दो डॉटर सेल बन जाए, मदर से लेके यहाँ डॉटर की जो बात करते हैं, तो इसी को एक कंप्लीट क्या बोला जा रहा है, Cell Cycle. यहां से लेके कहिए यहां तक ये कहलाता है Cell Cycle. Cell Cycle क्या कहलाता है, ये क्या है, Cell Cycle का पार्ट है। यही क्या कहला रहा है, Cell Cycle. बच्चों जो Cell Cycle जब भी होता है, सेल को जब डिवाइड करना होगा तो प्रिपरेशन करेगा Cell Division का प्रिपरेशन करेगा। तो सेल जो डिवाइड करने का प्रिपरेशन करता है <laughs> तो इसीलिए Cell Cycle को दो भाग में बांटा जाता है। एक को बोला जाता है इंटरफेज, इंटरफेज की बात करते हैं, और दूसरे को बोला जाता है एम फेज। तो एक हो गया इंटरफेज, दूसरा क्या हो गया, एम फेज की बात करेंगे। इंटरफेज के ही अंतर्गत आता है गैप वन, बोले तो जी वन फेज। इसके बाद आता है, या ऐसे करते हैं, इंटरफेज में तीन फेज आएगा, एक आता है जी वन, एक आता है एस सिंथेटिक फेज, और एक आता है G two phase. G one phase, S phase और जी टू फेज इंटरफेज के अंतर्गत आता है। और दूसरा जो यहाँ एम फेज लिखे हैं, इसी एम फेज के अंतर्गत हम लोग दो के बारे में बात करते हैं, एक माइटोसिस और दूसरा मियोसिस।
दो होगा। एक तो माइटोसिस के बारे में बात करेंगे और दूसरा मियोसिस के बारे में। तो जो माइटोसिस है, जिस माइटोसिस की बात कर रहे हैं, अब क्या है, माइटोसिस और मियोसिस अभी अभी मैंने बताया यूकैरियोटिक सेल में होगा। और जब भी यूकैरियोटिक सेल है तो उसमें क्या होगा, न्यूक्लियस मौजूद होता है। और न्यूक्लियस मौजूद है तो सबसे पहले न्यूक्लियस का डिवीजन होता है, और न्यूक्लियस के डिवीजन को ही बोला जाता है कैरियोकाइनेसिस। ये जो न्यूक्लियर डिवीजन होगा इसी को क्या बोलेंगे बच्चों, कैरियोकाइनेसिस। और देन जब साइटोप्लाज्म का डिवीजन हो जाता है तो इसी प्रोसेस को क्या बोला जाता है, साइटोकाइनेसिस। तो दो टर्म आता है। तो सबसे पहले कैरियोकाइनेसिस होगा तभी साइटोकाइनेसिस होगा। तो यूकैरियोटिक सेल में होता है माइटोसिस, मतलब पहले क्या होना है, कैरियोकाइनेसिस, मतलब न्यूक्लियर डिवीजन की बात करेगा ये, और देन क्या होगा, साइटोकाइनेसिस की बात करते हैं, साइटोप्लाज्म का डिवीजन तब जाके होगा। कैरियोकाइनेसिस कहीं का भी हो, कैरियोकाइनेसिस कहीं का भी हो, आपको स्टेप याद रखना है। क्या होता है, पी एम ए टी। क्या बोलेंगे, पी एम ए टी। मतलब क्या, पी बोले तो प्रोफेज, एम बोले तो मेटाफेज, ए बोले तो एनाफेज और टी बोले तो टीलोफेज। तो पी एम ए टी कैरियोकाइनेसिस कहीं का भी होगा तो याद रखिएगा क्या, prophase, prophase, metaphase, phase, P H A S E, phase, नहीं, एनाफेज और लास्ट टीलोफेज। नहीं तो क्या बता रहा हूं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज की बात करेंगे हम लोग यहाँ पे जो बात कर रहे हैं। नहीं तो प्रोफेज होगा, फिर मेटाफेज होगा, फिर एनाफेज होगा। देखो टर्म क्या है, प्रोफेज। प्रो मतलब क्या होता है, प्रिमिटिव। प्रो मतलब क्या होता है, प्रिमिटिव। तो शुरुआती फेज क्या कहलाता है, प्रोफेज, शुरुआती फेज। फिर मेटाफेज, मेटा बोले तो बीच वाला, एना बोले तो एनाफेज। और टी एना का मतलब जो रियल फेज होता है, जहां पे माइटोसिस होता है, क्रोमोसोम का डिवीजन, वो एनाफेज में होता है। और एनाफेज के बाद जो बात करेंगे वो क्या होता है? टीलोफेज। टीलो मतलब इंड वाला फेज। तो प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज, ठीक, ये होगा। अब देखो माइटोसिस में याद रखना <coughs> कि साइटोकाइनेसिस को इंक्लूड नहीं करते, माइटोसिस में साइटोकाइनेसिस इंक्लूड नहीं होता है। अब जो यहां पे मियोसिस बचा, इस मियोसिस की बात करते हैं तो मियोसिस को पहले बांटा गया है दो भाग में, एक बांटा गया मियोसिस फर्स्ट और दूसरा बांट दिया गया मियोसिस सेकेंड। मियोसिस को दो भाग में बांटा गया है बच्चों, फर्स्ट एंड सेकेंड की बात करते हैं। मियोसिस फर्स्ट जो होगा तो फिर वही होगा, पहले कैरियोकाइनेसिस देन साइटोकाइनेसिस। तो मियोसिस फर्स्ट में सबसे पहला क्या होगा? <coughs> कैरियोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस, और देन होगा साइटोकाइनेसिस। नहीं तो कैरियोकाइनेसिस और देन क्या बताया? साइटोकाइनेसिस फर्स्ट का। सेम अगर मियोसिस सेकेंड में चले जाए तो मियोसिस सेकेंड में भी होगा क्या? कैरियोकाइनेसिस और देन होगा साइटोकाइनेसिस। आप जरा सा देखो, फर्स्ट में भी कैरियोकाइनेसिस साइटोकाइनेसिस, सेकेंड में भी कैरियोकाइनेसिस साइटोकाइनेसिस। मैंने क्या बोला, डिवीजन कहीं भी होगा, यूकार्योटिक डिवीजन है, दैट मींस कि सबसे पहले कैरियोकाइनेसिस देन साइटोकाइनेसिस की बात कर रहे हैं। तो जो कैरियोकाइनेसिस होगा बच्चों तो पीएमएटी, लेकिन क्या है कि यहां भी कैरियोकाइनेसिस यहां भी कैरियोकाइनेसिस, तो डिफरेंस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, फर्स्ट का मियोसिस फर्स्ट का कैरियोकाइनेसिस, तो ये कहलाएगा कैरियोकाइनेसिस फर्स्ट, ये क्या कहलाएगा? कैरियोकाइनेसिस फर्स्ट। इसको हम लोग क्या लिखेंगे? कैरियोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस फर्स्ट। और यहां पे सेकेंड का है तो क्या लिखेंगे? कैरियोकाइनेसिस सेकेंड, साइटोकाइनेसिस फर्स्ट, इसमें क्या लिखा है? सेकेंड। क्लियर है? अब देखो कैरियोकाइनेसिस फर्स्ट जो है, अब कहीं का भी कैरियोकाइनेसिस होगा तो क्या बोलेंगे? पीएम एटी, बोले तो प्रोफेज मेटाफेज एनाफेज टीलोफेज। तो इसमें भी क्या लिखेंगे बच्चों?
प्रोफेज, शॉर्ट में लिख रहे हैं तो prophase first, metaphase first, anaphase first and telophase first की बात करेंगे। इधर जो है कैरियोकाइनेसिस, इसमें क्या करेंगे, इसमें भी लिखेंगे प्रोफेज सेकेंड, डिफरेंस करने के लिए सेकेंड करेंगे, नहीं तो यहां भी कैरियोकाइनेसिस है। मेटाफेज सेकेंड, एनाफेज सेकेंड और टीलोफेज सेकेंड की बात करेंगे। अब क्या करता है, जो प्रोफेज फर्स्ट है, प्रोफेज फर्स्ट, इसको फिर से डिवाइड कर देता है। जगह नहीं है तो शॉर्ट में लिख रहा हूं, <clears throat> लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकेटीन, डिप्लोटीन और डायकाइनेसिस। ये पूरा Cell Cycle का स्टेप है। इतना बात हम लोग को Cell Cycle के अंतर्गत पढ़ना है। जिस दिन इतना बात खत्म हो जाएगा, समझिए आपका Cell Cycle क्लोज। इतना बात जिस दिन खत्म हो जाएगा उस दिन Cell Cycle क्लोज हो जाएगा बच्चों। क्लियर है? तो हम लोग Cell Cycle का स्टेप पे जो बात कर रहे हैं, तो ये सब बात हम लोग को क्या करना पड़ेगा, Cell Cycle में पढ़ना पड़ेगा। तो जो Cell Cycle की बात कर रहे हैं, नहीं तो इतना बात करना है हम लोग को, स्टेप बाय स्टेप करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इस तरह से बात करेंगे हम लोग Cell Cycle का। क्लियर है? हाँ, सब में फर्स्ट सेकेंड होगा, लगाए तो है। मियोसिस में metaphase first, metaphase mitosis. Mitosis में तो एक ही गुना होता है, माइटोसिस में तो एक ही मेटाफेज है, तो काला फर्स्ट सेकंड लगाएंगे। इसमें फर्स्ट सेकंड लगाने का जरूरत ही नहीं है। माइटोसिस में एक ही बार कैरियोकाइनेसिस है, एक ही बार साइटोकाइनेसिस है। लेकिन मियोसिस में दो बार, देखो मियोसिस फर्स्ट सेकंड तो दो बार कैरियोकाइनेसिस, दो बार साइटोकाइनेसिस, तो इसीलिए वहां लगाना पड़ता है। क्लियर? मियोसिस में फर्स्ट सेकंड इसलिए लगाते हैं कि वहां पे जरूरत पड़ता है, नहीं वहां पे जरूरत पड़ता है। यहां तक क्लियर है? एक स्टेप बढ़ूं तो ये पूरा Cell Cycle का स्टेप बताया। ये जो बताया ये क्या बताया आपको, पूरा Cell Cycle का स्टेप, कि Cell Cycle में क्या-क्या बात करना है, Cell Cycle के अंतर्गत क्या-क्या बात करना है, ये पूरा स्टेप आप लोग को मैंने बताया। क्लियर है? लिख रहे हो? जल्दी करो, जल्दी कीजिए। देखिए यहां से भी क्वेश्चन था, जीवन के बाद कौन होगा, एस के बाद कौन होगा, तो आपका पढ़ाया ही नहीं था उस समय।
एक क्वेश्चन यहाँ भी इससे भी था, पैकेटिन स्टेज से मैचिंग में दिया था कि मैच कीजिए, पहले कौन होगा फिर कौन होगा फिर। देखिएगा ना क्वेश्चन, जो भी चैप्टर पढ़ा रहे हैं क्वेश्चन आप लोग प्रिंट करवा लीजिएगा, नोट्स भी ये वाला चाहिए आप लोग को, नहीं तो फिर वैसा नहीं कीजिएगा कि चैप्टर खत्म तब नोट्स ले रहे हैं, पहले लीजिएगा। हो गया बरू, चलिए क्लीन कर रहे हैं इसको। अब देखो इसी बात को एक दूसरे तरीके से भी लिखा जाता है, यही Cell Cycle को एक जितना बात लिखे फिर से मैं लिख रहा हूं, लेकिन तरीका चेंज कर रही हूं। बच्चों ये एक Cell Cycle की बात कर रहे हैं और इसी Cell Cycle में सबसे छोटा फेज होता है एम फेज, और जो यहां से इधर स्टार्ट हुआ इसी को बोलता है इंटरफेज। क्या बोलते हैं हम लोग? इंटरफेज ये है, नहीं इंटरफेज शुरुआती फेज है, इनिशियल फेज है। इंटरफेज को बांटा जाता है, इंटरफेज को बांटता है जी वन फेज में, फिर बांटेगा एस फेज में और फिर बांटेगा जी टू फेज में। तो इंटरफेज जो Cell Cycle का है तो इनिशियल डिवीजन फेज के नाम से भी जाना जाता है। तो मैं एक काम करता हूं, यहीं पे एक आध पॉइंट लिख देता हूं, ज्यादा अच्छा रहेगा। इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, इंटरफेज। तो इसी इंटरफेज में क्या क्या आया है, स्टेप की बात करेंगे तो जी वन इसी में आएगा, एस इसी में आएगा, जी टू इसी में आएगा। इंटरफेज को क्या बोलेगा, initial division of the cell, initial division नहीं, initial division of the cell किसको बोला जाएगा, तो Cell Cycle मतलब इंटरफेज कहलाता है। नहीं, दूसरा इसी को हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं इंटरफेज को, इंटरवल बिटवीन डिवीजन फेज।
division phase. अब कहोगे सर क्यों बोले, तो देखो इधर को वो क्या बोले, इंटरफेज। तो देखो पहले होगा इंटरफेज, फिर होगा एम फेज, फिर होगा इंटरफेज, फिर होगा एम फेज, फिर होगा इंटरफेज, फिर होगा अल्टरनेट चलेगा। तो एम फेज बोले तो डिवीजन फेज, दो डिवीजन फेज के बीच क्या आ गया, दो डिवीजन फेज के बीच क्या आ गया, क्लियर है? इसीलिए क्या लिखता है, interval between two division phase. Actual में इंटरफेज में होता है तैयारी। किस बात का तैयारी? सेल जो डिवाइड करेगा, सेल में जो कैरियोकाइनेसिस होगा, फिर साइटोकाइनेसिस होगा, तो उस चीज का तैयारी कहां पे होता है? <laughs> इंटरफेज में होता है। इंटरफेज में सेल अपने को तैयार करता है, तो न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करता है। प्लस आप सोचो कि ये सेल जो है इसको डिवाइड करना है और इसमें जो क्रोमोजोम है, तो क्रोमोजोम एसेंशियल चीज है, तो सबसे पहले इसको क्या करना होगा, क्रोमोजोम को इस फॉर्म में लाना होगा। तो इसी चीज को मैं ऐसे दिखाता हूं, क्रोमोजोम को इस फॉर्म में लाना होगा जिसमें दो आर्म कम से कम हो, एक आर्म इधर एक क्रोमेटिड और इधर वाला दो क्रोमेटिड, दो क्रोमेटिड वाला क्रोमोजोम चाहिए, तभी ना जब डिवाइड करवाओगे तभी ना बीचों बीच डिवाइड करवा सकते हैं, नहीं तो बांटोगे कैसे? एक्चुअल में सेल में जो बंटवारा होगा, डिवीजन का मतलब क्या है, बंटवारा। अगर मान लीजिए ये एक न्यूक्लियस है, इसको ऐसे मानिए कि ये एक न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस में अगर डीएनए ऐसे जैसे तैसे पड़ा हुआ हो तो इक्वल हाफ में कैसे बांटोगे? दो भाई का जब बंटवारा होता है तो इक्वल हाफ में बांटना है ना। नहीं, मान लो इतना ही बड़ा घर है तो बीच में एगो दीवार डाल दिया जाता है कि उधर तू रह इधर हम रहे, नहीं। लेकिन अब सोचो कि एक के गो फोर व्हीलर है तो क्या करेगा, बीचों बीच काट देगा कि ले आधा पार्ट तू रख आधा पार्ट तू रख। अब दो बात है, या तो फोर व्हीलर बेच दो, जो पैसा आएगा आधा आधा बांट लो, या नहीं तो एक और फोर व्हीलर खरीदो, दोनों मिलके एक और फोर व्हीलर खरीदो उसी टाइप का, और तब एक एक फोर व्हीलर रख लो, यही ना। तो यहाँ नंबर बढ़ाएगा। जैसे सेल में जब डिवीजन होगा तो सबसे इंपॉर्टेंट काम है इसके क्रोमोजोम, जो क्रोमोजोम है, जो 46 क्रोमोजोम है, तो इसका नंबर को डबल करने की कोशिश करेगा, तब ना सेल जब दो को डिवाइड करेगा, एक सेल डिवाइड होता है तो जितना क्रोमोजोम, अगर यहाँ 46 है तो यहाँ भी 46, यहाँ भी 46, तो 46 46 कहां से आएगा?
दोनों में 46 चाहिए ना, तो कुछ तो काम करेगा क्रोमोजोम पे। प्लस क्या है, एक सेल में मान लो यहाँ पे 50 माइटोकॉन्ड्रिया इसको जिंदा रहने के लिए है, एक सेल का, एक सेल को जिंदा रहने में 50 माइटोकॉन्ड्रिया, तो गारंटी है जब दो गो सेल होगा तो 100 गो माइटोकॉन्ड्रिया चाहिए ना दोनों में, तो माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर ज्यादा चाहिए। राइबोसोम डबल चाहिए, जितना भी सेल ऑर्गेनेली है डबल चाहिए। प्लस ये जो क्रोमोजोम है, तो याद कीजिए मैंने बताया था किसका बना होता है, डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन का मेनली, ऐसे थोड़ा बहुत आरएनए और अदर प्रोटीन भी है, पिछले क्लास में डिस्कस किए। तो डीएनए भी डबल करना पड़ेगा। डीएनए के बारे में बताया था कि जेनेटिक मटेरियल होता है, हम लोग कोई भी काम करते हैं ड्यू टू जीन, मेरा हेयर कलर ऐसा है तो डीएनए के कारण या जीन के कारण। जीन और डीएनए में अंतर क्या बताया था, बोला था कि ये मान लो डीएनए है इतना बड़ा, तो डीएनए का वो टुकड़ा जो फंक्शनल काम करेगा उसी को क्या बोले थे, जीन। तो जीन क्या है, डीएनए ही तो है, बस डीएनए का टुकड़ा है जो काम कर रहा है, तो उसको बोल रहे हैं जीन। तो आपको डीएनए डबल करना पड़ेगा, क्योंकि हेयर कलर जीन के कारण या डीएनए के कारण, स्किन कलर डीएनए के कारण, आई कलर डीएनए के कारण, मेरा बोलने का स्टाइल डीएनए के कारण, मेरा चलने का स्टाइल डीएनए के कारण, सब कुछ डीएनए के कारण, सारा कहानी है डीएनए के कारण, तो डीएनए तो चाहिए। <clears throat> जब सारा कहानी है डीएनए के कारण तो वो तो चाहिए, तो वो तो डबल करेगा। याद कीजिए हैमरलिंड का एक्सपेरिमेंट, अगर न्यूक्लियस दो गो ना हुआ, मान लो न्यूक्लियर डिवीजन ना किया दो गो, एक गो न्यूक्लियस था और ये ऐसे डिवाइड हो गया, एक सेल में न्यूक्लियस चला गया और एक सेल में न्यूक्लियस, तो ये सेल मर ना जाएगा बिना न्यूक्लियस का। एसेंशियल है ना न्यूक्लियस, न्यूक्लियस देना पड़ेगा ना, इसीलिए तो सबसे पहले न्यूक्लियर डिवीजन करवाते हैं, तभी तो साइटोप्लाज्म का डिवीजन करवाते हैं। तो कहने का मतलब इंटरफेज में सेल क्या करेगा, प्रिपरेशन करेगा। इंटरफेज में सेल प्रिपरेशन करेगा, किस बात का प्रिपरेशन करेगा, तो इंटरफेज में ही जितना भी क्रोमोसोम है कहिए उसका अमाउंट डबल करने की कोशिश करेगा, जितना भी सेल ऑर्गेनेली है उसको भी डबल करने का कोशिश करेगा। काम तो बहुत करता है लेकिन दिखता नहीं है, इसीलिए इसको बोलता है रेस्टिंग फेज। इंटरफेज को हम लोग किस नाम से जानते हैं, रेस्टिंग फेज के नाम से भी जानते हैं। किसको, इंटरफेज। इंटरफेज को रेस्टिंग फेज भी बोलेंगे। अब खेला यहां से स्टार्ट करता है <laughs> कि इंटर, इंटरफेज की जो बात करेंगे तो जी वन गैप वन, जी वन को गैप वन भी बोलते हैं हम लोग। इसमें आखिर क्या करेगा भाई, कुछ तो बनाता होगा। तो जी वन में, हाँ हाँ अच्छा ठीक है, जीवन। तो जीवन में जो हम लोग बात करेंगे क्या करेंगे बच्चों, क्या बनाना है? आरएनए प्लस प्रोटीन। याद रखिएगा जीवन में क्या बनता है? आरएनए प्लस प्रोटीन। इसके अलावा जितना भी सेल ऑर्गेनेली है डबल हो जाता है, तो duplication of cell organelle, RNA plus protein तो बनेगा, उसके अलावा क्या बताया, जितना भी सेल ऑर्गेनेली है वो डबल होता है किस फेज में? इंटरफेज में। जी इंटरफेज का कहाँ? जीवन फेज में, ठीक। लेकिन एक ऑर्गेनेली छोड़ के, और वो ऑर्गेनेली का नाम है सेंट्रोसोम। क्या नाम है? सेंट्रोसोम। यहां डबल होगा। सेंट्रोसोम कहां डबल होता है? एस फेज में। डुप्लीकेशन ऑफ सेंट्रोसोम कहां होगा? एस फेज में। प्लस एस फेज में क्या होना है? मेन चीज यहीं पे होता है, सिंथेटिक फेज है। एस फेज में डीएनए, डीएनए का डबलिंग होता है, डुप्लीकेशन ऑफ, ऑफ डीएनए यही होता है। मतलब डीएनए जो है डबल कहां पे होता है? एस फेज में। प्लस यहां एक तरह का प्रोटीन भी आता है, हिस्टोन प्रोटीन। कौन सा प्रोटीन के बारे में बात करेंगे? यहां हिस्टोन प्रोटीन भी आएगा एस फेज में। कौन सा प्रोटीन? हिस्टोन प्रोटीन की भी बात करेंगे, एस फेज में डबल होगा। जी टू फेज की जो बात करेंगे, यहां फिर से आरएनए बनेगा प्लस प्रोटीन। तो आरएनए और प्रोटीन देखा जाए तो Cell Cycle के हरे पे, हर एक स्टेप में बनता है। बच्चों यहां पे हम आते हैं, लेकिन एक चीज और कनेक्ट करते हैं। ये जो मैंने सेल आपको बताया था, सेल में जो ये न्यूक्लियस के बारे में बात किए थे, न्यूक्लियस में जो ये क्रोमोसोम के बारे में बात किए थे, क्रोमोसोम को खोले थे तो डीएनए था नहीं, ये क्या था? डीएनए। ये क्या था बच्चों? डीएनए।
आपको बता दूं डीएनए से डीएनए बनने का प्रोसेस कहलाता है रेप्लिकेशन। क्या कहलाता है? रेप्लिकेशन। डीएनए से जो डीएनए बनेगा वो प्रोसेस क्या कहलाता है? रेप्लिकेशन। डीएनए से जो आरएनए बनता है बच्चों, आरएनए भी बनेगा, तो डीएनए से जो आरएनए बनेगा प्रोसेस क्या कहलाता है? ये आरएनए, चाहे कोई सा भी आरएनए हो, तो डीएनए से जो आरएनए बनेगा वो प्रोसेस क्या कहलाएगा? ट्रांसक्रिप्शन। क्या कहलाएगा? ट्रांसक्रिप्शन। तो ये ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है। नहीं, डीएनए से जो आरएनए बनेगा प्रोसेस क्या कहलाएगा? ट्रांसक्रिप्शन। अब आरएनए से जो प्रोटीन बनेगा तो यही आरएनए क्या होता है? बाहर आएगा। यही आरएनए न्यूक्लियस छोड़ के बाहर आ जाता है, इसी को बोलता है मैसेंजर आरएनए। थोड़ा थोड़ा याद होगा, राइबोसोम जब पढ़ाया था तो बताया था किससे बाइंड करेगा? राइबोसोम के स्मॉलर सब यूनिट से, इसी से बाइंड होगा लार्जर सब यूनिट। और जब लार्जर सब यूनिट बाइंड होगा तो यही बनाएगा प्रोटीन। क्या बनाएगा? आरएनए से जो प्रोटीन बनेगा प्रोसेस कहलाता कहलाता ट्रांसलेशन। क्या कहलाएगा? ट्रांसलेशन। इसका मतलब, इसका मतलब गौर से देखिएगा, बोर्ड पे नजर रखिएगा, आरएनए बना है यहाँ, तो कैसे आरएनए बनेगा? आरएनए जब भी बनेगा तो डीएनए से आरएनए बनेगा। तो जीवन में आरएनए तो बना है, प्रोसेस कौन सा हुआ है? ट्रांसक्रिप्शन हुआ है। प्रोटीन भी बना है, तो प्रोटीन जब भी बनेगा ऐसा ही बनेगा, प्रोसेस क्या कहलाएगा? ट्रांसलेशन। कोई दिक्कत? एस फेज में क्या हुआ है? डीएनए से डीएनए बना है, प्रोसेस क्या कहलाएगा? रेप्लिकेशन कहलाएगा। हिस्टोन प्रोटीन भी बना है, लेकिन डीएनए से डीएनए से डायरेक्ट प्रोटीन तो बना नहीं होगा, बीच में आरएनए भी बना होगा, नहीं तो यहाँ पे ट्रांसलेशन भी हुआ है और बीच में क्या हुआ होगा? ट्रांसक्रिप्शन भी हुआ है। जी टू में फिर आरएनए बना है तो ट्रांसक्रिप्शन हुआ है और प्रोटीन भी बना है तो क्या हुआ है? ट्रांसलेशन भी हुआ है बच्चों।
जब ऑल इंडिया पीएमटी क्वेश्चन उठाएगा यहाँ से तो पहला क्वेश्चन तो ये उठा लेगा, सेल ऑर्गेनेली का डुप्लीकेशन कहाँ पे होता है? क्या आंसर जाएगा? जीवन फेज जाएगा आंसर। दूसरा क्वेश्चन उठाएगा, सेल ऑर्गेनेली में कौन सा सेल ऑर्गेनेली है जो एस फेज में जाके डबल होता है? सेंट्रियोल। याद आया? एस फेज में काहे जाके डबल हुआ? याद कीजिए, इसका अपना डीएनए है। कहेगा सर अपना डीएनए तो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के पास भी था, वो तो जीवन में ही हो गया। तो यहाँ का कुछ खास बात है कि सेंट्रियोल लास्ट में ही डिवाइड करता है, क्योंकि ये क्या है? माइटोटिक एपरेटस है, माइटोसिस कराने वाला मशीन है, Cell Division वाला मशीन है, लास्ट में करेगा तो एस में जाके करता है। एस में और क्या हुआ है? डुप्लीकेशन ऑफ डीएनए, इसी को बोलते हैं डीएनए से डीएनए का बनना। इसी को अगर टर्म में बोलूं तो रेप्लिकेशन। तो एस फेज में क्या हुआ है? रेप्लिकेशन हुआ है डीएनए का, ट्रांसक्रिप्शन भी हुआ होगा, ट्रांसलेशन भी हुआ होगा। क्या है? हिस्टोन प्रोटीन बना है, तो हिस्टोन प्रोटीन कैसे बनेगा? ट्रांसलेशन से ही बनेगा। प्रोटीन कोई हो, प्रोसेस क्या कहलाएगा? ट्रांसलेशन प्रोसेस ही कहलाएगा। नहीं, और जी टू में जो आया तो जी टू में फिर क्या हुआ? आरएनए और प्रोटीन, तो यहां भी ट्रांसक्रिप्शन, यहां भी ट्रांसलेशन हुआ है। तो ये Cell Cycle का जो इंटरफेज है, ये तो उसके बारे में मैंने सिर्फ बताया आपको। इंटरफेज Cell Cycle का आप कह सकते हैं कि 95% पार्ट होता है, अप्रॉक्स 95% टाइम या पार्ट किसमें रहता है? इंटरफेज की तो बात करते हैं इसमें, नहीं इतना ज्यादा है। और ये जो एम फेज है इसको भी बांट सकते थे, तो इसको हम ऊपर थोड़ा लिख देते हैं, इसको हम ऊपर लिख देते हैं तो जगह बच जाएगा, तो हम बांट लेंगे यहीं पे। तो इसको बोले ट्रांसलेशन। नहीं, अब देखो एम फेज में या तो माइटोसिस का बात करेंगे या नहीं तो मियोसिस। फिलहाल हम माइटोसिस केवल लिख रहे हैं, माइटोसिस। और जैसे माइटोसिस लिखेंगे तो क्या लिखना पड़ेगा? कैरियोकाइनेसिस। और अलग से प्रोसेस होगा साइटोकाइनेसिस, अलग से होता है। कैरियोकाइनेसिस किसी का भी हो, क्या लिखेंगे? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। Prophase, metaphase, anaphase, telophase, P M A T. ऐसे आपका NCERT मेटाफेज को दो भाग में लिखा है, आप मेटाफेज को बांट सकते हो दो भाग में, प्रोमेटा और मेटा, बात बराबर है।
आप चाहो तो प्रोफेज को भी बांट सकते हो तीन भाग में, pro prophase, mid prophase, late prophase. Metaphase को तीन में बांट लो, pro metaphase, mid metaphase, late metaphase. Anaphase को तीन में बांट लो, pro anaphase, mid anaphase, late anaphase. Telophase को बांट लो, pro telophase, mid telophase, late late telophase. लेकिन इतना डिवाइड करने से क्या फायदा? NCERT पांच में बांटा है, देखना NCERT पढ़ के, prophase, pro metaphase, metaphase, anaphase, telophase. लेकिन ज्यादातर चार ही स्टेप होता है प्रोफेज। यहाँ प्रो मेटा और मेटा दोनों मिला के हम एक बात कर रहे हैं, मेटाफेज। क्लियर है? तो कंफ्यूज नहीं होइएगा। यहां तक क्लियर है? फटाफट नोट डाउन कर जल्दी से, तेजी में आगे बात करेंगे। दिमाग अब हिलने लगा, क्या हो गया बुतरू? हाँ हट रहे हट रहे हट रहे, जल्दी कर लो। पानी ठीक है? जल्दी आओ, जो नहीं लिख रहा। क्या हो गया? बहुत कुछ लिख दिया एक ही बोर्ड में, नहीं? अभी इंटरफेज में ही है हम, अभी बहुत बात करना है इंटरफेज में, अभी तो स्टार्ट हुआ है। यहां तक में कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हैं, एनी डाउट। रेस्टिंग फेज बोला जाता है जो रेस्ट कर रहे हैं। जैसे आप इसको अभी ऐसे समझिए, अभी आप लोग मेडिकल का तैयारी कर रहे हैं, नहीं इंटर में है, आईएससी में, तो रेस्टिंग फेज है। दिख तो नहीं रहा है मेडिकल डॉक्टर, दिख तो नहीं रहा है हमको। कब दिखेगा डॉक्टर? जब मेडिकल कॉलेज में जाइएगा। लेकिन अभी क्या बोलते हैं, पूरा एकदम चीज जान लगा के फिजिक्स केमिस्ट्री biology पढ़ पढ़ के पागल हुए पड़े हैं। कब दिखेगा? तो जब रिजल्ट आएगा मेडिकल का तब दिखेगा। क्लियर?
हम्म 95% होगा ना, 95% पूरा Cell Cycle का 95% अकेला इंटरफेज होता है। अभी आ रहे हैं हम टाइम में लिखेंगे। रेस्टिंग फेज, अच्छा ये वाला सिंबल, ये वाला लगभग अप्रॉक्स, वो सिंबल है लगभग का, लग लग भग भग, लगभग, क्लियर। बढ़ू आगे। <laughs> चलिए इसी चीज को एक दूसरे तरीके से देखें, क्लीन करूं, ठीक। देखो क्या क्या बताया मैंने, बोला थोड़ा गोल बन जा भाई, ठीक है। मैंने बोला इंटरफेज, तो यही जीवन है, एस है, थोड़ा और बड़ा बना दो, एस, एस है, जी टू है और एम, क्लियर। इस तरह से बात। तो मैंने क्या बताया कि यहां से स्टार्ट होगा, ये पूरा इंटरफेज है, इसी को हम लोग क्या बोले, इंटरफेज, और इधर वाला एम फेज, माइटोटिक फेज। फिर मैंने बोला जीवन में आखिर होगा क्या, तो जी-, जीवन में मैंने बताया यहां बनेगा, एक तो सेल ऑर्गेनेली डबल हो जाता है जितना भी है, ज्यादातर या मैक्सिमम सेल ऑर्गेनेली का डुप्लीकेशन किस स्टेज में होता है, जीवन स्टेज में ही हो जाता है, एक्सेप्ट वन जिसका नाम बताया मैंने सेंट्रियोल या सेंट्रोसोम, कहां जाके होता है, एस फेज में होता है, क्लियर। लेकिन जीवन में बना है आरएनए, जीवन में बना है प्रोटीन। आरएनए और प्रोटीन की जो बात कर रहे हैं ना, वो तो एस में भी बना है, क्या आरएनए भी बना है प्लस प्रोटीन भी बना है, जी टू में भी बना है आरएनए प्लस प्रोटीन। देखो गौर से, बोर्ड पे नजर रखना, आरएनए और प्रोटीन तो Cell Cycle के किसी फेज में भी बन सकता है, जरूरत पड़ेगा तो एम फेज में भी बनाएगा।
तो आरएनए प्रोटीन तो Cell Cycle के किसी फेज में ही बनेगा, लेकिन मेन चीज जो है वो है डीएनए। और डीएनए कहाँ बनेगा? एस फेज में बनता है डीएनए। क्लियर? दूसरा बात जो यहाँ पे किया जाए तो जो आरएनए बनता है और जो प्रोटीन बनता है, तो आरएनए बनने का प्रोसेस कहलाता है ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन डीएनए से जो आरएनए बनेगा प्रोसेस कहलाता है ट्रांसक्रिप्शन। तो आरएनए जब भी बनेगा ना, बिना डीएनए का बन ही नहीं सकता है, बिना डीएनए का बन ही नहीं सकता है। अभी कल वाला में क्वेश्चन भी था, डीएनए से आरएनए बनवाया है, वो डीएनए से आरएनए बनवाया है नहीं, तो बिना डीएनए का आरएनए बन ही नहीं सकता है। अब बिना आरएनए का प्रोटीन नहीं बन सकता है, तो प्रोटीन कहीं भी बनेगा तो क्या कहलाएगा? ट्रांसलेशन। तो ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन तो वो हर एक फेज में है। यहां भी आरएनए बना है तो क्या लिखेंगे? ट्रांसक्रिप्शन। यहां है, क्या लिखेंगे? ट्रांसलेशन। कोई दिक्कत? यहां भी आरएनए बना है, क्या बोलेंगे? ट्रांसक्रिप्शन। यहां भी प्रोटीन बना है, क्या बोलेंगे? ट्रांसलेशन। लेकिन, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज बना है, और वो इंपॉर्टेंट चीज क्या है? यहाँ डीएनए से डीएनए बना है, प्रोसेस कहलाता है रेप्लिकेशन। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि Cell Cycle में रेप्लिकेशन कहां पे होता है, क्या आंसर जाएगा? S phase. इसी बात को बोल देगा डीएनए से डीएनए कहां बनता है, क्या आंसर जाएगा? एस फेज बोलेगा ना, तो क्या आंसर जाएगा? एस फेज। ठीक, तो यहां ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन का जब भी बात करेगा ना, वो कहीं भी हो सकता है, लेकिन मेन चीज है एक तो एस फेज और दूसरा एम फेज। मेन चीज यही दोनों है। एम फेज जिसको हम लोग क्या बोले, माइटोटिक फेज, या कहिए कि इसी में माइटोसिस होता है। तो सबसे मेन फेज तो ये है माइटोसिस वाला, सबसे मेन फेज तो है माइटोसिस वाला। और यही जो माइटोसिस है तो इसमें मैंने बताया पहले न्यूक्लियर डिवीजन होगा जिसको लिखते हैं कैरियोकाइनेसिस। और मैंने बोला कहीं का भी कैरियोकाइनेसिस हो क्या लगा देना है, पीएमएटी, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। यही बताया आपको।
एक्चुअल में माइटोसिस में क्या होना है, ये जो माइटोसिस लिखे इसमें क्या होगा, तो माइटोसिस में होता है डिवीजन ऑफ क्रोमोजोम। तो इसके अंदर जगह नहीं है तो थोड़ा बाहर खींच के लिख देते हैं। क्या लिख रहे हैं? Division of chromosome, division of chromosome. Chromosome का जो डिवीजन होता है वही तो होता है माइटोसिस में। अब माइटोसिस में डिवीजन ऑफ क्रोमोजोम कहाँ होता है? एनाफेज में। कहाँ होता है? एनाफेज। तो इसी में होता है रियल में डिवीजन, ठीक लिख रहा हूं ना, डिवीजन ऑफ क्रोमोजोम एनाफेज में। नहीं, अगर कोई एक लाइन में बोले कि माइटोसिस क्या है, आप एक लाइन बोल दो डिवीजन ऑफ क्रोमोजोम ही माइटोसिस है, मजाल नहीं है जेएनयू के, जेएनयू के प्रोफेसर का कि इस पे पेन चला दे, वो भी नहीं चला सकते हैं, कोई नहीं पेन चला सकता है। अगर कोई पूछे माइटोसिस क्या है तो अभी तक आप लोग यही जानते हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज को माइटोसिस बोलते हैं, जनरली लोग यही बताता है। लेकिन रियल में कॉन्सेप्ट सिंगल लाइन का है, division of chromosome is called mitosis, division of chromosome is called mitosis. लेकिन क्रोमोजोम का डिवीजन करवाना है तो क्रोमोजोम डबल कहाँ हुआ था? एस फेज में, एस फेज में, एस फेज में। क्यों? क्योंकि क्रोमोजोम किसका बना है? डीएनए का। डीएनए डबल कहाँ हुआ है? एस फेज में। बोले तो रेप्लिकेशन कहाँ हुआ है? एस फेज में। तो इंपॉर्टेंट फेज यहां दो ही गए, एम और एस, बाकी दोनों के बीच का gap phase G one and G two, ये गैप फेज है। इंपॉर्टेंट तो दुए गो है, ताकि दुए को मेन काम होना है। जैसे इसको आप ऐसे समझो, जैसे हिंदू धर्म में शादी, हिंदू धर्म में शादी करना हो तो दो चीज मेन चाहिए, एक सिंदूर और दूसरा मंगलसूत्र। नहीं, सिंदूरदान और मंगलसूत्र। तो मान लो शादी करने के लिए, जैसे मेरा शादी हुआ है, तो सिंदूरदान करने में कितना देर लगा? बहुत स्लो मोशन में भी जाइएगा तो दो मिनट, पांच मिनट, इससे ज्यादा थोड़े सिंदूरदान होता है। अलग बात है सिंदूरदान हो जाएगा तो फोटोग्राफर तो बोलेगा सर हाथ लगाइए थोड़ा, कभी इधर से कभी उधर घुमाए, सिंदूरदान दो मिनट। अब मंगलसूत्र, यही दूगो में शादी, सिंदूरदान और मंगलसूत्र में शादी। और मुस्लिम धर्म में तो और कम टाइम, कबूल कबूल कबूल, हो गया कहानी। नहीं तो काम इतना ही देर का है, काम इतना ही देर का है, मेन शादी हो जाएगा। लेकिन जरा सोचो शादी के लिए लोग कितना परेशान रहते हैं। पहले लड़की वाला लड़का वाला के यहाँ जाएगा, फिर लड़का वाला लड़की वाला के यहाँ आएगा, देखा सुनी। जब ये हो जाता है, लगता है कि नहीं ठीक ठाक है, दोनों एक दूसरे के लायक है, तब मैटर आ जाएगा, बेटा को कितना हम बेचिएगा, 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़। तो जैसा प्रोडक्ट वैसा दाम। नहीं, आईएएस है तो 1 करोड़, पीजी डॉक्टर है तो 50 लाख, एमबीबीएस है तो 25 में भी चलता है, कलर कुलर्क है तो 15 से 20, सिंपल सा है। जितना हजार वो कमा रहा है उतना का डिमांड करेगा। अगर कोई 30,000 रुपया कमा रहा है, 30,000 रुपया पर मंथ, वो 30 लाख का डिमांड करेगा। उसके डिमांड से आप उसका औकात पता कर सकते हो। अगर लड़का वाला 1 करोड़ डिमांड कर लिया तो समझ लीजिए 1 लाख रुपया महीना वो कमा रहा है। जितना हजार उतना लाख का डिमांड। तो जब ये भी हो जाता है कि चलो भाई खरीद लिए, अब जब ये भी हो जाएगा तो उसके बाद क्या होगा, अब है तिलक है, तो छेका है, तो रिंग सिरोमनी है, है ना, ये दिस दैट होते होते शादी होते होते तो साल लग जाता है। अगर शादी आज लगा, आज फाइनल हुआ या आज से ढूंढना स्टार्ट करे तो बहुत बार तो दो दो साल चार चार साल खाली ढूंढने में लगता है। नहीं, शादी तक जाने में वही तो है, 95% टाइम तो इसी में लग गया, इंटरफेज में, तैयारी में, तैयारी में। लेकिन मेन फेज दो ही है शादी का, एक है एंगेजमेंट वाला फेज, एक है एंगेजमेंट जहां पे क्या हुआ है एंगेजमेंट। तो एंगेजमेंट से पहले का गैप फेज, लड़का कहीं लड़की कहीं नहीं। और जब एंगेजमेंट हो जाएगा तो एंगेजमेंट के बाद का गैप फेज, एंगेजमेंट और शादी के बाद, शादी के बीच का फेज देखिएगा, ये फेज में कुछ और कहानी है। लड़का अपने लिए कोई ढूंढ रहा होता है, लड़की अपने लिए कोई ढूंढ रही होती है इस फेज में। लेकिन इस फेज में जब शादी लग गया तो दोनों 24 घंटा बतियाने में लगल है, का खाई तो आज भिंडी खाए तो थोड़ा सा क्या खाई, ज्यादा क्या नहीं खाई, <laughs> नहीं भिंडी का भुजिया खाई कि रस वाला खाई, लगे ले रहा है कान में, पागल बने ले रहता है।
नहीं, शादी लग गया ना, परेशान रहता है बतिया बतिया के, इतना बात कर लेता है कि शादी के बाद कुछ बातें नहीं बचता है करने का, और जब बातें नहीं बचता है तो उसी में मार हो जाता है कि शादी से पहले तुम बहुत प्यार करते थे, अब प्यारे नहीं है भाई, क्या है तो सब प्यार तो बात शुरू में चला गया। खैर, तो कहने का मतलब है फेज इंपॉर्टेंट दो ही है, एस फेज और एम फेज। हाँ है, लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट यहाँ एस फेज है। ठीक है, अब शादी होगा, एंगेजमेंट होगा, तो आप लोग बड़े हो रहे हैं ना, तो आप लोग अभी इसी जीवन में हो सकता है किसी का एंगेजमेंट एंगेजमेंट हो गया हो तो, या कमिटमेंट है सर, कमिट कर दिए हैं, जेएनवी में बड़ी कमिट कमिट करता है लोग, सब घर से दूर रहता है, तो यहाँ कमिटमेंट ज्यादा होता है जेएनवी में। अब बाद में इलेवन ट्वेल्व के बाद सब गाना गाता है, हम जुदा हो गए रास्ते खो गए मगर हम मिलेंगे, यही याद रखना। नहीं होता क्या है, स्कूल स्कूल में रहता है ना, एक घटना सुनाते हैं मेरे स्कूल का, मेरे क्लास का। एक मेरा फ्रेंड था और एक मेरी ही बैचमेट थी, प्रिया नाम था, टाइटल नहीं बताएंगे, प्रिया। तो पूरा स्कूल जानता था कि दोनों में थोड़ा सा नहीं, स्कूल वाला प्यार जो होता है, अट्रैक्शन अफेक्शन जो बोल दीजिए, पूरा स्कूल ही जानता था। इवन की टीचर उचर भी, क्या कि हरकत ही ऐसा था, हाँ, सब लोग जानना। तो ठीक है, स्कूल तक ठीक था। उसके बाद क्या हुआ, स्कूल के बाद सब लोग निकल गया। हमको लगता है कि तकरीबन तीन चार साल बाद, है ना, चार साल बीत गया स्कूल का, टेंथ का, फिर इलेवन ट्वेल्थ, तो प्रिया का शादी हो गया जल्दी। ठीक, आज <laughs> लड़का का आशीष, तो प्रिया का नाम हो गया, शादी हो गया <coughs> जल्दी। तो एक दिन ऐसे ही हम लोग एक फ्रेंड के दुकान में, मार्केट में फ्रेंड का दुकान था, बैठल थे हम, आशीष और भी लोग थे, चार पांच लोग। तो संजोग से उधर से प्रिया आ रही थी, चार पांच साल बीत गया था, एगो बुतरू को हाथ में ले ले, तो आ रही थी बुतरू को हाथ में ले। नहीं, तो एगो मेरा फ्रेंड देखा तो बोला अरे आशीष को इशारा हो गया, तो हम लोग भी देखे अच्छा अच्छा आ रही है, आ रही है। हाँ आई, पता है क्या बोलती है आशीष को, बेटा प्रणाम करो मामा जी।
मामा जी है तो यही होता है, मामा जी बनना तो अलग बात है। उस समय तो हम लोग को लगा है क्या बोल गई, पागल है क्या, पूरा स्कूल जान रहा था। तो वही है कि स्कूल का प्यार अगर है तो लास्ट में मामा जी बनिएगा। क्यों? क्योंकि गर्ल्स का शादी वैसे भी पहले होता है, चौबीस पच्चीस जाते जाते गर्ल्स का कहानी खत्म। अब बॉयज तो आजकल तीस के बाद ही शादी करता है, तो तब तक वेट करना पड़ेगा। तो मालूम चलेगा जब तक आप शादी कीजिएगा आप मामा जी बन चुके हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये सब में दिमाग नहीं लगाना। देखिए अट्रैक्शन होना अलग बात, वो आपके एज का दोष है, लेकिन इसमें इन्वॉल्व होना ये गड़बड़ बात है, इन्वॉल्व नहीं होना। और इस टाइम में क्या होगा, ये सब चीज जब होगा ना तो आपको लगेगा यही तो दुनिया है, यही तो दुनिया है। उस समय कोई भी कुछ भी बोल देना, इवन आपके मदर फादर या कोई टीचर, तो सबसे बड़ा दुश्मन आपका वही होगा, हाँ बोल रहा है, टोकरा है। तो ये बात दिमाग में डाल लीजिए, ये एकदम गलत डायरेक्शन है। अभी अपने को बचा लीजिए, <laughs> ये सब चीज से दूर रखिए, पूरे अपने को झोंक दीजिए पढ़ाई में, एक बार डॉक्टर बन जाइए, उसके बाद कीजिए ना जितना शादी करना है, क्या फर्क पड़ता है तब। नहीं, जितना शादी करना है उसके बाद करते रहिए, कोई बोलने वाला नहीं है, लेकिन अभी सब बोलेगा। चलिए आइए इधर। तो शादी वाला कहानी यहाँ सुनाते सुनाते कहीं और चले गए हम लोग। तो बताया कि मेन शादी, तो शादी करना यहाँ पे एम फेज बोले तो शादी और एंगेजमेंट बोले तो एस फेज। तो एंगेजमेंट से पहले का गैप वन, एंगेजमेंट के बाद और शादी के बीच का गैप टू। तो मेन फेज है एस, क्यों? क्योंकि डीएनए का यहाँ पे क्या हो रहा है, रेप्लिकेशन। तो फिर यहाँ दिमाग में एक क्वेश्चन आता है, सर एक बात बताओ, जीवन में आखिर किया क्या? तो मैंने बोला एस फेज मेन फेज है, डीएनए का रेप्लिकेशन मेन है। तो डीएनए के रेप्लिकेशन से रिलेटेड जितना भी एंजाइम और जितना भी प्रोटीन बनाना है वही तो बनाया है। जीवन में जो आरएनए और प्रोटीन बना है, तो एंजाइम और प्रोटीन की जो बात करेंगे किसके लिए, एस फेज में यूज होगा। जो जीवन में बना वो एस में यूज होगा, और जो एस में बना वो एस में ही यूज होगा। काहे? डीएनए का रेप्लिकेशन होगा, तो क्रोमोसोम में एस के अलावा और कहीं नहीं बनेगा। लेकिन फिर जो जी टू में बनेगा वो एम फेज में यूज होगा। याद रखिएगा, जी वन में जो बना वो एस में यूज होगा, एस में जो बना वो खुद यूज करेगा। <laughs> कहा कि एस में प्रोटीन के नाम पे कौन सा प्रोटीन बनता है, हिस्टोन प्रोटीन। तो हिस्टोन प्रोटीन जब भी यूज होगा कहां यूज होगा, इसी में, एस में, क्रोमोसोम को बनने में, ठीक। और जी टू में जो बना वो कहां यूज होगा, एम फेज में यूज होगा। जी टू में जो बना कहाँ यूज होना है? एम फेज में ही होना है। क्लियर है? तो ये चीज हो गया और फिर इस तरह से चलेगा। अब देखो, अब देखो इसमें थोड़ा और एक स्टेप आगे बढ़ते हैं, एक स्टेप, एक स्टेप, एक स्टेप और आगे बढ़ रहा है। अब क्या है, Cell Cycle जो हो रहा है, मतलब Cell Cycle का आपको क्या मतलब बताया, एक सेल डिवाइड होकर जो दो को बनेगा, तो इसमें टाइम लगेगा कि नहीं? आप NCERT में देखना, NCERT में आपका एक 24 घंटे का टाइम लिया है, 24 आवर। NCERT में जो लिया है 24 घंटे का Cell Cycle लिया है। तो एक एग्जांपल 24 घंटा का आपका तैयार है NCERT वाला। मैं ले लेता हूं 16 घंटा, कहने का मतलब यहां से यहां तक आने में कितना घंटा, 16 घंटा। अगर ऐसा ले ले, जस्ट एक टाइम ले रहे हैं ताकि आपको कुछ बात समझ में आए। 16 घंटा अगर है सेल को डिवाइड करने में एक से दो, तो जीवन फेज में अकेला 5 घंटा बिता देता है। तो 5 घंटा, 16 घंटा में 5 घंटा कहां बिताया? जीवन। 7 घंटा बिताता है कहां पे? एस में। तो 7 5 12, 3 घंटा बिताता है जी टू में और 1 घंटा बिताता है एम फेज में। अब इससे आपको ये पूछा जाता है लॉन्गेस्ट फेज या सबसे बड़ा फेज Cell Cycle का कौन है? S phase. पुराने टीचर जो भी पढ़ाएंगे वो पढ़ाएंगे जी वन, कंफ्यूज नहीं होइएगा, बोल रहा हूं पुराना डाटा जो अप टू डेट नहीं हुए वो जी वन पढ़ाएंगे कि लॉन्गेस्ट फेज। अगर पुराना बुक बनाइएगा तो उसमें आज भी जी वन आंसर गया हुआ है, तो आप तो हमको बोलिएगा गलत कर दिए, इसीलिए मैं घंटा पे बताया ताकि आपको समझ में आए। देखो एक्चुअल में क्या है, वो लोग भी गलत नहीं है, एक्चुअल में हर एक सेल का कहानी अलग अलग है, डिपेंड करता है सेल लिए तो कौन सा सेल लिए, कहां का सेल लिए, कैसा सेल लिए। तो शुरू में जो NCERT सब लिया था उसका जीवन में ज्यादा बड़ा था, और अभी जो लेटेस्ट NCERT यूज किए हुए हैं उसमें एस ज्यादा बड़ा होता है। तो अभी जो लेटेस्ट में चल रहा है वो क्या चल रहा है? एस फेज लॉन्गेस्ट फेज। तो सबसे बड़ा फेज कौन? S phase. उसके बाद कौन? जी वन। उसके बाद कौन? जी टू। सबसे छोटा फेज कौन? एम फेज। लेकिन एम फेज में तो 4 गो है, 1 घंटा बोले तो कितना मिनट? 60 मिनट। तो प्रोफेज अकेला 36 मिनट होता है, टीलोफेज अकेला 18 मिनट होता है, मेटाफेज अकेला 3 मिनट होता है, और एनाफेज लगभग 3 मिनट का है। तो सबसे छोटा फेज Cell Cycle का कौन है? Anaphase, main phase, division phase, जहां क्रोमोसोम का क्या होना है? डिवीजन होना है।
निकल रहे बस दो मिनट कम, मतलब नहीं तो उसमें क्या बोलेंगे, एनाफेज, जो कि क्या है, सबसे छोटा फेज की हम लोग बात कर रहे हैं। तो याद रखिएगा Cell Cycle का smallest phase M phase, M में सबसे छोटा एनाफेज जो मेन फेज है सिंदूरदान वाला। दो मिनट का कहानी है, बाकी खेला हुआ है लंबा। नहीं तो Cell Cycle का अगर सीक्वेंस पूछे, जैसा कि पिछले मतलब कल पूछा है क्वेश्चन में, तो सीक्वेंस में क्या आएगा, G one S G two M. और अगर इसका और सीक्वेंस पूछे तो G one S G two और एम में क्या बोलेंगे, कैरियोकाइनेसिस देन साइटोकाइनेसिस। और कैरियोकाइनेसिस में प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, यही सीक्वेंस आएगा। लेकिन अगर टाइम के अकॉर्डिंग पूछ देना, टाइम के अकॉर्डिंग, तो सबसे बड़ा फेज कौन हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू टाइम, तो सबसे बड़ा फेज कौन होगा, S phase, then G one, then G two, then M. और एम में भी according to prophase, telophase, metaphase, then anaphase. Last यही हो गया प्रोफेज, फिर टीलोफेज, फिर मेटाफेज, फिर एनाफेज, अकॉर्डिंग टू टाइम जब पूछे तो। क्लियर है? चलिए यहां तक क्लियर है तो यहां तक रहने दीजिए, बाकी बात हम लोग अगले क्लास में कर लेंगे। नहीं तब तक टाटा बाय बाय, राम राम, सत श्री अकाल और पता नहीं।